हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्टिलेशन जो प्रोसेस होता है, सेपरेशन बाय डिस्टिलेशन के बारे में पढ़ेंगे। इसके अंदर हम सॉल्ट का सॉल्यूशन यानी सॉल्ट और वाटर का मिक्सचर लेके चलेंगे, उसे डिस्टिल करेंगे। तो इसके लिए होता क्या है, जब भी कोई मिक्सचर लेके चलते हैं हम कॉमन सॉल्ट और वाटर का, तो उसे सेपरेट आउट करना, जिस प्रोसेस के थ्रू कॉमनली सेपरेट आउट किया जाता है उसे डिस्टिलेशन प्रोसेस के नाम से जाना जाता है। इसका सेटअप जो है यहाँ पे इस डायग्राम के अंदर बना के दिखा रखा है। देखिए यहाँ पर एक ट्राइपॉड स्टैंड लगा हुआ है, इसमें बर्नर ऑन कर रखा है। जो राउंड बॉटम फ्लास्क है वो यहाँ पे प्रेजेंट है, डिस्टिलेशन फ्लास्क के नाम से भी जाना जाता है इसे। ऊपर थर्मोमीटर सेट किया हुआ है, कॉर्क से टाइट कर रखा है, यानी जो जितने भी वेपर इसके अंदर बनेंगे वो इसमें से बाहर नहीं जाने चाहिए। इसे बोला जाता है वाटर कंडेंसर। क्या बोला जाता है इसे? वाटर कंडेंसर। इसके अंदर वाटर आउट और वाटर, ये इनलेट होता है वाटर का और ये आउटलेट होता है। यहाँ से पानी इसके अंदर जाएगा और यहाँ से बाहर निकल जाएगा। जो टैप वाटर होता है उसे हम इसे कनेक्ट कर देते हैं। बीच में आप अगर ध्यान से देखेंगे तो एक बारीक पाइप पाइप दिया हुआ है जिसके अंदर ये जो वाटर यहाँ से इनलेट से जा रहा है वो इसके अंदर कभी भी मिक्स नहीं हो सकता। ये टोटली यहाँ से कनेक्टेड होता है और इस तरीके से डायरेक्ट यहाँ निकलता है। इसमें से जो भी लिक्विड आएगा वो पूरा का पूरा इस डी जो कंटेनर है इसके अंदर इकट्ठा हो जाएगा। अब इसके अंदर सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिस्टिलेशन फ्लास्क के अंदर हम अपना वाटर सॉल्ट सॉल्यूशन जो है वो भर लेंगे, जितने भी अमाउंट के अंदर हमने डिस्टिल करना है। अब देखिए यहाँ पर जो सॉल्ट होता है ये नॉन वॉलेटाइल नेचर का होता है। नॉन वॉलेटाइल का मतलब है कभी भी वेपर फेज के अंदर नहीं जाएगा, जबकि वाटर जो होता है वो भाप में कन्वर्ट हो जाता है, स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है, यानी वो वॉलेटाइल नेचर का है। वो जो है जब भी टेम्परेचर हम रेजअप करना शुरू करेंगे तो क्या होगा, स्टीम के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अब स्टीम जो है, स्टीम बनने के बाद जब वाटर वेपर बनेंगे तो अपर डायरेक्शन के अंदर जाना शुरू करेंगे। यहाँ से ये टाइटली बंद किया हुआ है, यहाँ से तो वेपर्स बाहर जा नहीं सकते, तो वो क्या करेंगे, यहाँ से आउटलेट दिखाई दे रहा है जिसमें से ये बाहर जा सकते हैं, तो वेपर्स यहाँ से ऊपर उठना शुरू करेंगे और इस पाइप के थ्रू बाहर आना शुरू कर देंगे। जैसे जैसे इसमें से जाएंगे, जो वाटर है यहाँ से जैसे ही वो फ्लो करेगा, जो वेपर्स थे इस वाटर के कॉन्टैक्ट में जब आएंगे तो इनका टेम्परेचर कम होगा, यानी कंडेंसेशन प्रोसेस होगी और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, दोबारा से लिक्विड लिक्विफाई हो जाएंगे, लिक्विड स्टेट के अंदर आ जाएंगे। और यहाँ से यहाँ तक जब वेपर ट्रैवल करेंगे, जो वाटर के वेपर्स थे वो क्या होंगे, कंडेंस हो जाएंगे, लिक्विफाई हो जाएंगे और यहाँ पे वाटर ड्रॉपलेट्स के फॉर्म के अंदर इकट्ठे हो जाएंगे, कलेक्ट हो जाएंगे। और ये जो वाटर होगा ये प्योर वाटर रहेगा जिसमें सॉल्ट बिल्कुल भी मिक्स नहीं रहेगा। सॉल्ट जितना भी होगा वो इस बीकर के अंदर, सॉरी जो डिस्टिलेशन फ्लास्क है इसके अंदर रह जाएगा, क्योंकि वो नॉन वॉलेटाइल नेचर का है। नॉन वॉलेटाइल नेचर का है तो वो वेपर में कभी भी कन्वर्ट नहीं होगा। और वाटर जितना भी है वो वॉलेटाइल नेचर का है, तो जैसे जैसे टेम्परेचर रेजअप करते जाएंगे धीरे धीरे पूरा का पूरा जो वाटर प्रेजेंट था इस सॉल्यूशन के अंदर वो वेपोराइज होगा और यहाँ से जब पास आउट होगा तो दोबारा से लिक्विफाई होकर यहाँ पे कलेक्ट हो जाएगा। तो जो यहाँ पे इस बीकर के अंदर जो वाटर मिलेगा वो प्योर वाटर मिल जाएगा और यहाँ पे इसके अंदर सॉल्ट प्रेजेंट रहेगा।
इस तरीके से हम दोनों के मिक्सचर को, वाटर प्लस सॉल्ट के मिक्सचर को अलग कर सकते हैं, सेपरेट आउट कर सकते हैं। तो ये डिस्टिलेशन प्रोसेस कहलाती है। जब हम कितनी एक सॉलिड और एक लिक्विड का मिक्सचर बनाते हैं और जो सॉल्यूशन होता है उसमें से हम उन दोनों को सेपरेट आउट करना चाहते हैं तो हमेशा डिस्टिलेशन प्रोसेस का यूज़ कर सकते हैं। अगर उनमें से एक वॉलेटाइल और एक नॉन वॉलेटाइल नेचर का है तो, अगर दोनों ही वॉलेटाइल नेचर के हैं तो हम इस सिंपल डिस्टिलेशन का यूज़ नहीं करेंगे, उस टाइम पे हम दूसरे मेथड का यूज़ करते हैं। तो जो सॉल्ट होता है, जो सी से सॉल्ट, सी वाटर होता है ना, उसके अंदर सॉल्ट और वाटर का ही तो मिक्सचर होता है, उसमें से सॉल्ट को अगर सेपरेट आउट करना होता है तो उसके लिए भी इसी तरीके की प्रोसेस यूज़ की जाती है।